अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करते हैं उर्दू बुक टेंथ क्लास की। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि टेंथ क्लास का उर्दू बुक पढ़ा दीजिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, आज की इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए मैट्रिक में ना दो उर्दू बुक पढ़ना है, एक तो दरख्शा और दूसरा रोशनी, ठीक है। तो दरख्शा पर ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि दरख्शा पढ़ाइए, और ऐसा नहीं है कि रोशनी पर नहीं आ रहे थे, रोशनी पर भी आ रहे थे, तो कोई दिक्कत नहीं है, दोनों इंपॉर्टेंट है, तो दोनों हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन स्टार्ट करते हैं हम लोग दरख्शा के फर्स्ट चैप्टर से। दरख्शा जो बुक है उसमें का फर्स्ट जो चैप्टर है वो है hamd खुदाए अज़ोजल, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो हर दरख्शा का हर चैप्टर और रोशनी का हर चैप्टर इंपॉर्टेंट है, हर चैप्टर से ही क्वेश्चन उठा देता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और रही बात उर्दू ग्रामर की, तो उर्दू ग्रामर को तो मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में आप लोग जाएंगे, उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट से वो सेव है, आप उसमें बहुत सारा वीडियो है। अगर उन सभी वीडियोस को देख लेते हैं ना तो आप कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, चाहे वो मैट्रिक, एलेवन, ट्वेल्थ या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की, आपका हर एक एग्ज़ाम में उस वीडियो से फिफ्टी परसेंट मार्क्स आ ही जाएगा उर्दू ग्रामर में। तो उर्दू ग्रामर आप लोग वहाँ से जाकर देख सकते हैं। और रही बात बुक से क्वेश्चन की, तो आज से टेंथ क्लास का स्टार्ट ही हो रहा है, ठीक है। तो दरख्शा जो का जो फर्स्ट चैप्टर है hamd खुदाए अज़ोजल, इसके जो राइटर हैं, यानी कि इस चैप्टर को जो लिखे हैं, ठीक है, और उर्दू में क्या बोला जाता है राइटर को, Musannif बोला जाता है। तो इस चैप्टर के जो Musannif है वो है shabnam kamali, ठीक है। क्या नाम है राइटर का, तो shabnam kamali. हम लोग देखेंगे hamd को भी। hamd का मतलब होता है खुदा की तारीफ़ करना, अल्लाह ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान करना क्या कहलाता है, hamd कहलाता है। तो यहाँ पर ज़रा हम लोग सबसे पहले राइटर के बारे में देख लेते हैं, फिर हम लोग hamd की तरफ चलेंगे, फिर उसके बाद क्वेश्चन आंसर की तरफ चलेंगे, ठीक है। सबसे पहले shabnam kamali के बारे में जानिए। इनका जो रियल नेम है ना, असल नाम, वो है मुस्तफ़ा रज़ा, ठीक है, क्लियर हो गई। ये जो takhallus रखते हैं वो शबनम रखते हैं। takhallus का मतलब होता है ये जो अपने शेर में जो नाम यूज़ करते हैं वो क्या नाम यूज़ करते हैं, शबनम। शेर पढ़ा जाता है ना, तो उसमें जो नाम यूज़ करते हैं वो क्या होता है, शबनम। इनकी जो पैदाइश हुई है वो बाईस जुलाई उन्नीस सौ अड़तीस को हुई है, और किस सीतामढ़ी ज़िला के, यहाँ पर ज़िला सीतामढ़ी के पोखरेरा जगह पर हुआ है इनका जन्म। तो ये इम्पोर्टेंट होता है, क्वेश्चन पूछ देता है कि shabnam kamali का जन्म कब हुआ, पैदाइश कब हुई, तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ अड़तीस को, सिंपल। इनका जो नातिया शायरी है, इनका जो शायरी है, मान लीजिए अनवार, पहला है अनवार अकीदत, दूसरा है रियाज़ अकीदत, तीसरा है ज़याए अकीदत, फिरदौस अकीदत और सोहबाए अकीदत। ये है आप लोगों का shabnam kamali के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को जानना चाहिए, एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछता है। अब हम चलते हैं hamd को पढ़ लेते हैं। ये जो hamd लिखे थे shabnam kamali, इन hamd कैसे लिखे थे, बहुत ही बेहतरीन तरीके से उन्होंने इस hamd को लिखा था, अल्लाह ताला की तारीफ़ की थी। चलिए उसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं। बुक ले लिए हैं, इसी से सारे hamd को पढ़ा जाएगा, ठीक है।
hamd का नाम है खुदाए अज़ोजल। अज़ोजल का मतलब होता है बड़ाई या फिर इज़्ज़त वाला। तो यहाँ पर क्या लिखा है, hamd खुदाए अज़ोजल, यानी कि उस खुदा की तारीफ़ जो कि बहुत मर्तबे और इज़्ज़त वाला है, उस खुदा की तारीफ़, ठीक है। खालिके दो जहाँ है तू इस जुल जलाल है, यकता है तेरी जात पाक आली वो बेमिसाल है। इस पहले लाइन में जो shabnam kamali राइटर है ये बोल रहे हैं कि ए खुदा तू ही इस दो जहाँ का यानी कि इसी दुनिया का खालिक है, यानी कि पैदा करने वाला है, तेरा मर्तबा सबसे बड़ा है, तू अजमत वाला है, ठीक है, तेरी जात पात सब एक है और तू आली भी है और बेमिसाल भी है, यानी कि तेरा मिसाल कोई और नहीं बन सकता, तू सिर्फ इस दुनिया में एक ही है। देखिए यही है, दिखा दे रही हूँ आप लोगों को, यही है shabnam kamali का hamd लिखा हुआ, ठीक है। दूसरे लाइन में बोल रहे हैं shabnam kamali, तेरे ही बाब फैज़ से मिलता है दो जहाँ को रिज़्क, सबकी हयात व मौत का मौला तुझे ख़याल है। यानी कि इसमें जो shabnam kamali हैं वो बोल रहे हैं कि तेरे ही, तेरे ही करम से दो जहाँ को, इस दुनिया को रिज़्क मिलता है, ठीक है, यानी कि रोज़ी रोटी मिलती है, और सबकी हयात व मौत का मौला तुझे ख़याल है, यानी कि सबकी ज़िंदगी और मौत का तुझे ही ख़याल है। आगे देखिए, कुदरत ख़ास का तेरी अक्स है बज़्म कायनात, कौन वो मकाम ज़लवे गिर तेरा ही एक जमाल है। बोल रहे हैं इस पूरी दुनिया में, इस पूरी कायनात में तेरा ही कुदरत का अक्स है, यानी कि तेरे ही कुदरत का झलक है। कौन वो मकाम जलवा गिर तेरा ही एक जमाल है, यानी कि इस पूरे कायनात में तेरा ही अक्स है, तेरा ही झलक है, और इस पूरी दुनिया में तेरा ही क्या दिखता है, जमाल दिखता है, ठीक है। तेरा चारों तरफ देखा जाए तो तेरा ही जलवा दिखता है, तेरा ही जमाल दिखता है। आगे देखिए, कायम है तेरे हुक्म से आज भी नज़्म ज़िंदगी, तेरे सिवा कहीं मिले तो ये ज़िंदगी महाल है। यानी कि कायम है तेरे ही हुक्म में, इसमें जो राइटर हैं shabnam kamali वो बोल रहे हैं कि तेरे ही हुक्म से, ठीक है, ये पूरी हमारी ज़िंदगी है वो कायम है, तेरे ही वजह से आज मैं सोता हूँ, उठता हूँ, बैठता हूँ और जो भी काम करता हूँ तेरे ही हुक्म से करता हूँ। अगर तेरे बिना ये ज़िंदगी है वो नामुमकिन है। महाल मतलब क्या होता है, नामुमकिन, ठीक है। आगे देखिए, आगे शेर में क्या कह रहे हैं shabnam kamali, साहब अक्ल व फ़हम को नाज है तेरी ज़ात पर, नाम से तेरे दो जहाँ वाकिफ़ हाल व काल है। इसमें shabnam kamali कह रहे हैं कि इस दुनिया में जितने भी लोग हैं वो तेरे नाम से तो क्या है, वाकिफ़ है, तेरे नाम को जानते हैं, लेकिन तेरी मर्तबा को सिर्फ वही जानता है जिसके पास अक्ल व फ़हम है, ठीक है, उसको तेरी ज़ात पर नाज है, ठीक है, ये हो गया। आगे देखिए, आगे shabnam kamali क्या लिखे हैं, लाख बरस अगर कोई हमद व सना तेरी करे, हो सके हक अदा तेरा मुमकिन नहीं महाल है। यानी कि बोला जा रहा है इसमें shabnam kamali बोल रहे हैं कि अगर लाखों बरस कोई तेरा हमद व सना करे, यानी कि तेरी तारीफ़ करे, हमद का मतलब अल्लाह ताला की तारीफ़ करना, तो तेरी हमद व सना करे तो भी ऐसा मुमकिन नहीं कि तेरी हर एक अदा को वो बता सके, अगर वो लाखों बरस तेरा हमद करे तो। ठीक है, आगे देखिए, जुल्मते दहर में हमें नूर सहर की है तलाश, लुत्फ़ व करम की एक नज़र मौला ये अर्ज़ हाल है। बोल रहे हैं जो इस इस शेर में जो shabnam kamali है वो बोल रहे हैं कि इस अंधेरी जो दुनिया है इसमें सिर्फ तेरा लुत्फ़ व करम का आ, क्या है नज़र चाहिए, तेरा नूर की रोशनी की तलाश है मुझे इस अंधेरी दुनिया, इस जुल्मत दहर में। ठीक है, आगे देखिए, मकसद नेक में सदा कर दे तू हमें कामयाब, तेरे हुजूर ख़ास में अपना यही सवाल है। यानी कि इस शेर में shabnam kamali बोल रहे हैं कि जो मेरा नेक मकसद है, जो मैं बनना चाहता हूँ या फिर जो मेरा नेक मकसद है ना, उसमें तू हमें कामयाब कर दे, तेरे हुजूर में बस मेरा यही एक सवाल है कि बस तू मुझे नेक मकसद में कामयाब कर दे। आगे क्या बोल रहे हैं, शेर की लास्ट लाइन है जिसमें shabnam kamali बोल रहे हैं, लिखे हैं, शबनम में बेनवा को भी दे दे उरूज़ बंदगी, फ़िक्र व तलब की राह में आज ये पायमाल है। इसमें अब ये ख़ुद के लिए बोले हैं कि शबनम है, देखिए लास्ट में शबनम अपना takhallus लगाए है ना नाम को, तो इसमें बोल रहे हैं कि ये जो शबनम है, अपने आप को बोल रहे हैं कि ये जो शबनम है ये खामोश है, ये फ़िक्र व तलब की राह में आजकल इधर उधर भटक रहा है, ए खुदा तू अगर चाह दे तो इसको उरूज़ बंदगी दे सकता है, यानी कि इसको तरक्की की ज़िंदगी दे सकता है। तो ये यहाँ पर लास्ट लाइन में अपने लिए भी दुआ किए हैं, ठीक है, कि तू मुझे उरूज़ बंदगी दे दे। यही है आप लोगों का हमद खुदाए अज़ोज़ल। इसका मतलब इसमें से कोई भी एक लाइन दे देगा और बोलेगा कि इसका तशरीह करे, खुलासा करे, तो उसका आप लोगों को मीनिंग यानी कि मानी बताना पड़ेगा उर्दू में। ठीक है, तो ये हो गई क्लियर बात। आगे देख लेते हैं, इसमें क्वेश्चन आंसर भी है। क्वेश्चन ये है कि shabnam kamali कब पैदा हुई। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, तो shabnam kamali कब पैदा हुई थी? 22 जुलाई 1938 को। ये आप लोगों का आंसर हो गया। shabnam kamali कहाँ पैदा हुई? तो shabnam kamali ज़िला सीतामढ़ी के पोखरेरा में पैदा हुई थी। ये हो गई क्लियर बात। आगे देखिए तीसरा क्वेश्चन है, shabnam kamali का इंतकाल कब हुआ? तो देखिए इस बुक में ना कहीं भी इंतकाल का नहीं दिया है कि इनका मतलब ये कब इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है, लेकिन इनका जो माना जाता है shabnam kamali का इंतकाल वो 2007 ईस्वी में हुआ था। ठीक है, 2007 आप लोग लगा दीजिएगा, इस बुक में नहीं दिया है आंसर। 2007 ईस्वी में shabnam kamali का इंतकाल हो गया था। आगे चौथा क्वेश्चन क्या है, कायनात की तख्लीक किसने की? तो कायनात की तख्लीक तो भाई अल्लाह ताला ही ना करेंगे, खुदा ने की। इसका आंसर हो गया। आगे है 5 नंबर क्वेश्चन, इंसान की मुश्किलों को कौन हल करता है? तो इसका आंसर होगा इंसान की मुश्किलों को खुदा यानी कि अल्लाह ताला हल करते हैं। इंसान की मुश्किलों को, परेशानियों को अल्लाह ताला ही ना हल करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। छः नंबर क्वेश्चन, shabnam kamali का असल नाम क्या है, यानी कि रियल नेम। तो रियल नेम लिखा हुआ है मुस्तफ़ा रज़ा, आंसर हो गया। आगे देखिए, hamd किसे कहते हैं, पांच जुमलों में लिखिए। तो इसको आप लोगों को लिखना है कि hamd को अरबी लुग़त में ना, hamd का जो अरबी मानी में जो इसका मतलब होता है hamd का, वो होता है तारीफ़ करना। लेकिन hamd का उर्दू में जो उर्दू लुग़त में मानी होता है ना, वो होता है सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करना, क्या कहलाता है hamd. तो आप लोग ऐसे लिखिएगा, hamd अरबी hamd को अरबी लुग़त में सिर्फ तारीफ़ करने को कहते हैं, लेकिन उर्दू लुग़त में hamd का मतलब होता है जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए, उसको बोलते हैं hamd. ठीक है, क्लियर हो गई बात। दूसरा क्वेश्चन देखिए, hamd मन manqabat और qasida में क्या फ़र्क है? तो देखिए, hamd का मतलब तो आप लोग जान ही चुके हैं, अब कितना बार बताऊं। hamd का मतलब होता है खुदा ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करना, उनका तारीफ़ करना, ठीक है, वो हो गया hamd. manqabat का मतलब होता है बुज़ुर्गान दीन या फिर औलियाए अल्लाह की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करना, यानी कि किसी भी बुज़ुर्ग का शान मर्तबा क्या करना, बताना, या फिर जो अल्लाह के करीबी रिश्तेदार हैं उनके बारे में बताना, ठीक है, वो क्या कहलाता है, manqabat कहलाता है। ठीक है। और qasida होता है किसी भी बादशाह वक्त या फिर हुक्मरान वक्त या फिर किसी भी अमीर इंसान की तारीफ़ करना पैसे की इनाम की लालच में, या फिर इसको इस तरह भी समझा जा सकता है कि qasida मतलब कहानी सुनाना। अब किसी इंसान के बारे में भी आप कहानी सुनाइए, उसको क्या बोला जाता है, qasida बोला जाता है। तो hamd, manqabat और qasida में फ़र्क हो गया। hamd अल्लाह की तारीफ़, manqabat किसी भी बुज़ुर्गान दीन या फिर औलिया अल्लाह की तारीफ़, और qasida का मतलब होता है किसी भी बादशाह वक्त या फिर हुक्मरान वक्त की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करना। ठीक है। shabnam kamali की तीन शायरी मजमुआ के नाम ली बताएं, ये तीसरा नंबर क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए, तीन शायरी मजमुआ, अनवार अकीदत, रियाज़ अकीदत और ज़िया अकीदत, कोई भी तीन ठो इसमें से लिख लेना है। यहाँ पर मैं पाँच ठो बताई हूँ ना, तो पाँचों में से कोई तीन ठो उठा लेना है। ठीक है। hamd और नात में बुनियादी फ़र्क बताएं, चार नंबर क्वेश्चन। तो hamd को तो अब कितना बार बताऊँ, hamd को समझ में आ गया होगा, अल्लाह ताला की तारीफ़ तौसीफ़ बयान करना क्या कहलाता है, hamd कहलाता है। और नात सुनिए, नात उस नज़्म को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाए, उसको बोला जाता है नात।
आप लोग कभी सुने हैं कि मैं अल्लाह ताला की नात पढ़ने जा रहा हूँ? ऐसा कभी नहीं होता है। अल्लाह ताला का नात नहीं होता है, खुदा की नात नहीं होती है। नात तो सिर्फ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पढ़ी जाती है। तो नात वो होता है जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए, और hamd में सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है। ये हो गई क्लियर बात। आगे आप लोग देख लीजिएगा, तवील सवालात हैं इसमें, बहुत लंबा लंबा। अपने से अगर एक चीज़ को समझ गए ना, hamd को समझ गए, अब इसमें आप लोग खुद से नहीं लिख लेंगे बढ़ा चढ़ा कर, हो गई क्लियर बात। लीजिए आप लोगों का फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट होता है इसी के साथ। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे और बहुत जल्द उसको भी कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आ गया। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।